हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ आपका होस्ट दोस्त अधित्य और स्वागत है आपका साइवर वारियर्स एपी यूट्यूब चैनल में तियार आज हम पाइथन की हेल्प से एवरेज फाइडिंग कैलकुलेटर बनाने वाले हैं और मज़े की बात यह है कि भाई वह बात भी करता है तो चलो स्टार्ट करते हैं मैं आपको पहले उसका एक डेमो दिखा देता हूं फिर मैं आपको बताते हूं कि उसे बनाते कैसे हैं तो यह हम आचुके इससे मैं रन करता हूं तो मैं यह पर पहला नमबर डालेता हूं 54 और मैंने एंटर दबाया यह एक्जिट हो गया तो आप देख सकते हूं इसने बिलकुल सही एवरेज निकाल आए तो चलो हम लोग यहां पर अपना प्रोग्राम लिखते हैं न्यू फाइल ओपन कर लेते हैं प्रोग सही एवरे लोग्रेता हैं कि यहां पर हम लोग इंपोर्ट कर लेते हैं अब हम लोग यहां से अपना कोड लिखने वाले हैं जिसके मदल से यह जो प्रिंट लिखा हुआ है इसको यह रिड़ करेंगा यहां पर इंजिन इसको कॉपी कर लेते हैं और यहां पर पेस्ट कर लेते हैं तो यह पहला लाइन अब यह रिड़ कर सकता है अब हम दूसरे लाइन के साब भी ऐसे ही करने वाले हैं यह हुआ हैं वह प्रिया हुआ है वप्रिया हुआ है यह हमारा इंजिन.run and wait तो अब हमारा दूसरा प्रिंट भी अभी रिट कर सकता है तो चलो अब हम लोग अपना में प्रोग्राम लिखते हैं में मैं यहाँ पर कम्यंट दे रहा हूं कियां से आपको पता चले आसानीसे कि यह से हमारा मीन प्रोग्राम इब सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं प्रिंट और वा योर फस्ट नमबर यहां पर यह प्रिंट होगा enter your first number यहां पर एक input हम लोग लगा देते हैं is equal to input यहां पर अब हम लोग अपने पहले number को अब यहां पर सेम यह वाला code को copy कर लेते हैं यहां पर पेस्ट करते हैं और यहां पर लिखते हैं enter your first number अब हम लोग दूसरा भी असे लिखते हैं यह हम यह यह calculator बना रहे हैं यह बस दो डेजट का ही average पाइंड कर सकता है दो नंबर का ही कोई भी दो नंबर का प्रिंट एंटर यूर सेकेंड नंबर आप चाहें तो इस पर तीन-चार इंपूट डाल के तीन-चार नंबर का अब्रज निकालने वाला भी आप बना सकते हैं सबका प्रोसेस सेम होगा तो इसे ऑब हम लोग यहां पे एक और डाल देते हैं D is equal to input अब यहां पे हमारा यह main प्रॉग्राम है यहां पे हम लोगwyneth हो अपने number को type करेंगे अब यहां से हम अ実 रहें स्टार्ट स्टार्ट करता है अपने प्रोग्राम का यहां पर यह solution करेगा ठीक है यह जितना भी रहेगा solution find करेगा ठीक है तो find के नाम से कर देते हैं comment फिर यहां पर एक print function देते हैं यहां पर यहां पर देख सकते हैं यहां पर हम लोग जो भी number डालेंगे वह एक string में आएगा तो string को integer में convert करने के लिए हम लोग यहां पर int function का यहां पर use कर रहा है int a यह हमारा पहला input है then हमारा यह plus होगा int b then यह divide हो जाएगा 2 यहां पर हम average time formula डाल रहे हैं ठीक है यहां पर यह solution यहां पर आ जाएगा अब इससे भी बोलने के लिए हम लोग यहां पर इसको copy करते हैं यहां paste कर देते हैं और यहां पर डाल देते हैं your answer is अब यहां पर यह तुरंत प्रोग्राम खतम ना हो जाए इसलिए हम लोग यहां पर एक और input डालेंगे c is equal to input और यहां पर इसके लिए भी एक ग्रीट करने के लिए बरा देते हैं लास्ट में यह ग्रीटिंग दे देगा इसलिए इसको यहां से दिलीट करने करते हैं प्रोग्रम कर सकते हैं thanks for your visit press enter to exit और यहां पर एक प्रिंट भी लगा जाता है press enter to exit अब यह हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो चुका है इस input को कट करके यहां लास्ट में पेस्ट कर देते हैं त्यार यह हमारा code पुरा हो चुका है मैं इसे जूम कर देता हूं आप लोग यहां देख सकते हो तो यह हमारा code है अब हम इसे run करते हैं त्यार यहां पर हम लोग इसे save कर लेते हैं calculator.py आप extension लगा भी सकते हैं नहीं भी क्योंकि यह VS code में अपने यह save हो जाएगा यहां यहां पर मैं इसे save कर दिया हूं अब यह run हो रहा है Hello and welcome to the average finding calculator This calculator is made by Cyberwarriors AP Enter your first number त्यार मैं यहां पर अपना पहला number डालेता हूं कुछ भी लंबा number डालेता है कुछ भी यहां पर जैसे 4, 3, 5, 2, 6, 7 Enter your second number Second number डालेता है Your answer is Thanks for your visit Press enter to exit अम लोग यहां पर enter जैसे ही दबाएंगे यहां पर exit जाएगा वापस से हमारे pathway आगया ही तो यहार आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना वीडियोне अगर पर वीडियो तो दिस बंगल झाल वीडियो वीडियो भीडियो झाल झाल